Hey everyone, this is RAVI CHANDRA UPSC CSE welcoming you all on Samarthya IAS and Judiciary, an era of transformation. This is the tagline of this channel. देखिए, आज से स्टार्ट करेंगे डीपीसी को। बहुत सारे लोगों का मैसेज आया हुआ है मेरे को व्हाट्सएप पे, कल भी आया था, करीब कई काफ़ी सारे लोगों का आया है। सो डीपीसी एक अच्छी टॉपिक है, आपको समझना पड़ेगा, प्रैक्टिकल टॉपिक है, अच्छे से समझेंगे। पर मैं बड़े दुख के साथ इसको बोल रहा हूँ आपको कि मैं लेक्चर सेकंड टाइम रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैंने एक घंटे का लेक्चर अभी रिकॉर्ड करा और वो लेक्चर सेव नहीं हुआ मेरे टैब में, पता नहीं कैसे, किसी कारण बस फिर से मुझे रिकॉर्ड करना पड़ रहा है इस लेक्चर को। So that's a kind of very you know unfair with me. खैर लेट इट बी, हारेंगे नहीं, बनाएंगे वीडियो आपके लिए। आज स्टार्ट करेंगे DRAFTING, PLEADINGS और CONVEYANCE के एक एक टर्म को पहले समझेंगे, इसलिए आज का वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, बाद में इस टॉपिक को समझेंगे नहीं, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मेट को समझेंगे। आज मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स के केसेस को कैसे फाइल करते हैं, कैसे DRAFTING करते हैं, कैसे pleading करते हैं, उसके समझेंगे, और आने वाले वीडियोस में धीरे-धीरे हर एक चीज को समझने का ट्राई करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं Samarthya IAS and judiciary पे, CONVEYANCE को समझेंगे, DRAFTING को समझेंगे, PLEADINGS को समझेंगे। ठीक है, without any delay let's start the topic. देखिए, DRAFTING, pleading और CONVEYANCE का मतलब क्या होता है, ऐसे समझिए। DRAFTING का मतलब होता है मसौदा। आपने किसी भी, किसी भी चीज के बारे में कोई मसौदा तैयार किया। फॉर एग्जाम्पल, मैंने ये वीडियो बनाने के लिए पीपीटी को तैयार किया, ये मैंने तैयार कर लिया, ड्राफ्ट कर लिया। पर कला है, कला है, कला क्या है, जब मैं पहले बनाता था PPT, I use to write all the things, बहुत सारी चीजें लिखा करता था। पर now I you know I what I am doing is that सिर्फ और सिर्फ बुलेट पॉइंट्स को लिखता हूं, मुझे पता होता है मुझे बोलना क्या है इस टॉपिक पे। So this is how the time के साथ ये चीजें आप बदलती है। सो DRAFTING मतलब कि प्रिपेयरिंग ऑफ फॉर्मेट, किस चीज का फॉर्मेट बना रहे हो, किस चीज का, एप्लीकेशन का, चाहे वो कुछ भी का हो सकता है, किसी भी चीज का एप्लीकेशन हो सकता है, पिटीशन का, रिप्लाई का, ड्राफ्ट रिव्यू पिटीशन का, किसी भी चीज का। As a lawyer, as a legal professional आप क्या करते हो, इन सब चीजों को ड्राफ्ट करते हो। So drafting is the key कि आप आगे बढ़ सकते हो। The first step I always say, आपने मसौदा तैयार किया कि मुझे घर बनाना है, आपने मसौदा तैयार कर लिया, कैसे बनाना है, कैसे उसको दुनिया को बताना है कि देखो मैं एक ऐसा घर बना रहा हूं, बनने के बाद ऐसा दिखेगा, तुम नहीं देख रहे हो, पीछे के एंगल का ऐसा रहेगा, बालकनी ऐसा बनाऊंगा, छत ऐसा बनाऊंगा, ये सारी चीजें PLEADINGS में आती हैं। So pleading is what, how you put your statement in front of the honourable court and the जज। जितने ल्यूसिड और जितने इजी लैंग्वेज में आप चीजों को बोलोगे ना, उतना ही बेनिफिशियल होगा। तो PLEADINGS आपकी कोर्ट प्रोसीडिंग्स का, अगर आप एक JUDICIARY में हो, अगर आप एक लॉयर हो, तो आपके कोर्ट प्रोसीडिंग्स का लगभग 80% तो सिर्फ और सिर्फ PLEADINGS ही है। 10% DRAFTING होती है, 10% लक भगवान भरोसे। आपने pleading अच्छा करा तो फेवर आपके सिर्फ उसमें आएगा, अगर आपने सब कुछ फैक्ट्स को अच्छे से रखा है तो। तो PLEADINGS का मतलब अभी ऑर्डर 6 रूल 1 को भी समझेंगे, उसके सीपीसी को उसको उसमें और डिटेल में बात करेंगे, अभी के लिए इतना जान लीजिए। CONVEYANCE क्या होता है? CONVEYANCE is a what, convey किया मैंने किसी भी चीज को कन्वे हो गया। अब CONVEYANCE मतलब एक तरीके का इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी के केसेस में यूज किया जाता है, सेल, डीड, इन सब चीजों में, विल, इन सब चीजों में यूज करते हैं। So conveyance is a kind of instrument, it is something that is not a kind of pleading. हाँ, इसको pleading का पार्ट इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि इसका हेल्प ले सकते हो आप as a kind of material fact, as a kind of evidence कि इस चीज पे बेसिस पे मैं ये चीज कह रहा हूं। पर CONVEYANCE इज नथिंग, ये अपने आप में ऐसा कुछ टर्म नहीं है कि इसको कहोगे कि ये pleading है भैया, नहीं, it is a part, sub part of pleading. It's a kind of nomenclature, it's a kind of instrument, it's a kind of transaction element. मैंने पैसे निकाले कहां से? एटीएम से, तो एटीएम यहां पे क्या हो गया, एक तरीके का CONVEYANCE का मतलब हो गया, इंस्ट्रूमेंट हो गया। अब आगे केसमेट से समझते हैं। PLEADINGS कहता है, अभी ऑर्डर 6 रूल 1 को भी समझेंगे कि it would be beneficial to distinguish pleading and conveyancing. बहुत अच्छी बात है, कैसे करेंगे? प्लीड का मतलब होता है to state and argue a case, एक इश्यूज को सामने प्रेजेंट करना, उसको बोलना, स्टेट करना, आर्ग्यू करना is what pleading. Moot court आपने करी होगी सबने, तो मूट कोर्ट में आपने मैम के सामने सारी चीजें बोली होंगी। You must have you know explained all the things. आपने स्टेटमेंट्स करा होगा, आर्ग्यूमेंट करा होगा, examination, you know cross examination करा होगा, एग्जामिनेशन इन चीफ करा होगा, या ऐसी करा होगा ना आपने सबने। तो PLEADINGS इज इज व्हाट, ये सारी चीजें PLEADINGS ही तो हैं कि आपने स्टेटमेंट को कैसे रखा, कैसे आर्ग्यू कर रहे हो। पर ये 50% है, 50% रोल होता है आपके अपोजिशन का, वो आपको रिप्लाई देगा। तो ये हो गया इस तरीके से PLEADINGS का confirmation. So therefore pleadings comprises of respective contentions of the parties. Respective contentions, अगर आप पिटिशनर हो तो आपका अपना होगा, रिस्पोंडेंट का आपका अपना होगा, जो कि राइटिंग में रिड्यूस हो जाती है। लिख के दिया उसको बाद में प्लीड कर रहे हो, वो आपकी PLEADINGS ना जो आप बोलते हो ना आर्ग्यूमेंट, वो जज के सामने होती हैं। वो बोलते हैं पैराग्राफ सर, सर पैराग्राफ 6 को देखिए, सर पैराग्राफ 7 को देखिए। अब पैराग्राफ क्या है वो मैं आपको जब केस फॉर्मेट बताऊंगा अभी बताऊंगा। तो PLEADINGS का मतलब होता है कि that to determine when what the parties were currently fighting about. अरे भैया फाइट किस चीज के लिए कर रहे हो तो बताओ, वो सारी चीजें PLEADINGS में होंगी। Pleading is the beginning stage of a lawsuit in which parties formally submit their claims and defenses. अपने क्लेम्स को, अपने डिफेंसेस को सबमिट करते हैं लॉसूट में, बताते हैं। In civil proceeding the plaintiff submits a plaint stating the cause of action. Plaintiff में वो सारी चीजें आप बताओगे कि ये कोर्स ऑफ एक्शन होने वाला है मेरा, ये काउज ऑफ एक्शन होने वाला है मेरा, और जो इशू है, जो इशूज हैं कंट्रोवर्सी में, वो सारी चीजें आप प्लेंटिफ के रूप में, एज अ प्लेंट के रूप में आप स्टेटमेंट में दोगे। डिफेंडेंट क्या करता है? डिफेंडेंट एक आंसर में रिप्लाई देगा, रिटन स्टेटमेंट देगा।
अपने यू नो डिफेंसेस को बताएगा, आपके, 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 आपके जो भी, uh, यू नो इशूज हैं उसको डिनाई करेगा। ये सारी चीजें PLEADINGS में आती हैं। So pleading is nothing but the formal presentation of claims and defences by parties to a lawsuit. एक लासूट में पार्टीज, रिस्पोंडेंट और पिटिशनर्स दोनों जो क्लेम्स करते हैं और जो डिफेंसेस उसके ऊपर क्लेम को रिजेक्ट करते हैं, उसका फॉर्मल प्रेजेंटेशन, इनफॉर्मल नहीं, फॉर्मल, प्रॉपर फॉर्मेट में। फॉर्मल मतलब एक प्रॉपर फॉर्मेट में आप उसको प्रेजेंट कर रहे हो, उसी फॉर्मेट को समझना डीपीसी है। सो देयरफॉर इट इंक्लूड्स हर वो लीगल डॉक्यूमेंट जो आप लासूट में फाइल करने वाले हो, चाहे वो पिटिशनर हो, चाहे वो मोशन, चाहे किसी चीज में आप जो डॉक्यूमेंट्स को फाइल करने वाले हो, नो, फाइल करने वाले हो, is what the PLEADINGS. So pleading का मतलब होता है कि आपने जो मैटर को आर्ग्यू करनी है ना आगे जाके, उन सारी चीजों को आपने फॉर्मल तरीके से प्रेजेंट कर दिया है। अभी ऑर्डर 6 रूल 1 पे अभी आएँगे, उसके पहले CONVEYANCE को समझते हैं। सो कन्वेंसिंग मतलब क्या हुआ कि यार मैंने अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर के लिए, मोस्टली प्रॉपर्टी के केस में यूज होता है, मैंने अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी तो किस मेथड, किस इंस्ट्रूमेंट, किस एक्ट का यूज करके करी वो बताओ। इस मीन्स के थ्रू नहीं, उस मीन्स के थ्रू, चेक के थ्रू करा यार, कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू करा, व्हाट्सएप के थ्रू करा, किसके थ्रू करा। सो CONVEYANCE का मतलब होता है कि एक तरीके का इंस्ट्रूमेंट जिसका यूज करके आपने अपने प्रॉपर्टी का ट्रांसफर करा। तो ये एक्ट एक तरीके के एविडेंस के रूप में यूज होती है, ना कि अपने अपने कोर्ट प्रोसीडिंग में। ये नहीं होता कि आपने चेक के रूप में किया तो इसको बोलो sir this is my pleading. नहीं, pleading is a very well written format यार। कन्वेंसिंग उसका पार्ट है कि सर मैं इस फैक्ट पे इस एविडेंस को यूज करके बताऊँगा, मटेरियल फैक्ट के रूप में, सब्सिक्वेंट फैक्ट के रूप में, सब्सिक्वेंट pleading के रूप में, एडिशनल pleading के रूप में, I will be presenting this before the honourable court. वो आप मांगोगे उनसे, यू नो, रिक्वेस्ट करोगे कोर्ट से, कोर्ट आपको ऑर्डर देगी, रिक्वेस्ट देगी, मतलब आपके ऑर्डर रिक्वेस्ट को अप्रूव करेगी, फिर आप चीजों को प्रेजेंट करोगे। So conveyancing is a kind of instrument for that matter. So therefore the term conveyancing does not apply to the court proceeding, rather it is applicable to the instrument which have been documented not for the purpose of court proceeding, बल्कि आप किस तरीके से ट्रांजैक्शंस को करते हो। So broadly speaking, the pleading and conveyancing may be distinguished by simply stating that कि PLEADINGS जो हैं वो कोर्ट प्रोसीडिंग में एप्लीकेबल होते हैं, जबकि कन्वेंसिंग कोर्ट के बाहर की हुई कोई डॉक्यूमेंटेशन वाला चीज है जिसको कोर्ट प्रोसीडिंग में सिर्फ और सिर्फ as a kind of submission वगैरह के रूप में आप यूज कर सकते हो, एविडेंस के रूप में यूज कर सकते हो। ये हुआ कन्वेंसिंग का मतलब। मैंने, मैं यहाँ से घर गया, घर गया, ये हो गया फैक्ट। आपने बोला कि सर मैं फैक्ट, आपने बोला कि नहीं, चलिए इसको अभी मैं ऑर्डर 6 रूल 1 समझाता हूँ तो मैं आपसे बात करता हूँ। अब देखिए, जब ऑर्डर 6 रूल 1 बार बार मैं कह रहा हूँ क्या है, ऑर्डर 6 रूल 1 को जब आप देखोगे ना, उसमें कहा हुआ है सीपीसी में pleading के कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है कि that every pleading must state facts and not law. कहता है कि जितने भी PLEADINGS आप करोगे ना कोर्ट में, चाहे किसी भी चीज के लिए pleading कर रहे हो आप, आप सिर्फ और सिर्फ मुद्दों पे बात करोगे, फैक्ट्स पे बात करोगे।
क्योंकि law पे बात करने का एक तरीके से discretion, not exclusive you know discretion but discretion honourable जज, ऑनरेबल कोर्ट के पास होता है। वो आपको बताएंगे कि यहां पे ये वाला law एप्लीकेबल हो सकता है, पर आप उनको ये नहीं बताओगे। पर आप उनको अगर आपने फैक्ट ही गलत लिख के दे दिया तो उसके लिए आपको डांट भी लग सकती है। So mentioning facts in a proper manner is a very very important thing, very very important thing. पहला मुद्दा। दूसरा मुद्दा, order 6 rule 1 CPC, it must state all material facts and material facts only. कहता है कि सिर्फ और सिर्फ आप मटेरियल फैक्ट्स को ही वहां पे लिखोगे, कुछ भी नहीं बोल सकते। मटेरियल फैक्ट मतलब मैं एग्जांपल दे रहा था, मैं घर गया, एक फैक्ट हो गई, सर मैं साइकिल से घर गया, सर वो साइकिल हरक्यूलस की थी, मैंने उसको यहां से खरीदा था, ये मटेरियल फैक्ट थोड़ी ना है। सर मैं घर गया, मैं साइकिल से गया, तो ये साइकिल हरक्यूलस की थी, ठीक है, फेयर इनफ। आ हरक्यूलस कंपनी अमेरिका की है, इंडिया की है, चाइना की है, उसका हेडक्वार्टर यहाँ है, चार चक्के हैं, पांच चक्के, ये बताना मटेरियल फैक्ट नहीं है। मटेरियल फैक्ट एक ऐसा सब्सटेंटिव फैक्ट होता है जो आपके क्लेम्स को ना अप्रूव करता है, आपके क्लेम्स को ना अच्छा बनाता है। जैसे मैंने पीपीटी बनाया और मैंने इसके चारों तरफ बॉर्डरिंग कर दी, सुंदर सुंदर बना दिया, तो ये होती है एक तरीके से आपकी चीजों को सुंदरता, आपकी चीजों को स्ट्रॉन्ग करे। सर मैं साइकिल, मैं सर घर गया, मैं साइकिल से घर गया और वो साइकिल मेरे दोस्त की थी, मैंने उससे खरीदा था दो सौ रुपये में। आपको पता, उसको बोला भी था मैंने कि यार मुझे घर जाना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना मेरे घर पे कुछ ऐसा दिक्कत हो जाएगा। अब वो अगर एविडेंस, अगर वो बंदा आपके कोर्ट में आकर कह देता आपके सपोर्ट में कि हाँ इसने ऐसे ऐसे बातें कही थी, फेयर इनफ, तो होता है मटेरियल फैक्ट। पॉइंट थर्ड कि it must state only the facts on which the parties pleading relies and not the evidence by which you are going to prove it. आप सिर्फ और सिर्फ उस मुद्दे को लिखेंगे, फैक्ट्स को लिखेंगे, एविडेंसेस को नहीं बताएंगे कि सर मैं ऐसे करके प्रूफ कर दूंगा, कि सर मेरा फ्रेंड आकर बताने वाला है इसलिए मैं प्रूफ करूंगा, वैसे नहीं। आपने फैक्ट में लिख दिया कि सर मैंने फ्रेंड से लिया था, अब वो फ्रेंड आकर आपको बताएगा, वो एविडेंस है, और वो एविडेंस आपको लिखना नहीं है, वो एविडेंस आपको बताएगा बंदा आकर आपके कोर्ट में, आपके सपोर्ट में। तो बहुत इंपॉर्टेंट एक लीगल प्रोफेशनल के लिए मटेरियल फैक्ट्स में डिफरेंशिएट करना कि कौन सा फैक्ट मटेरियल फैक्ट है और उसको लिखना, एविडेंस बताना नहीं। एविडेंस तो बता दिया आपने तो आप मजा खराब हो जाएगा ना, फिर अपोजिशन को भी तो पता चल जाएगा। और चौथा पॉइंट, बहुत ही कंसाइज और बहुत ही कंक्रीट मैनर में होना चाहिए, इजी लैंग्वेज में, ल्यूसिड मैनर में। ये चार मुद्दे pleading में बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी मैं बताऊंगा कैसे। तो आज हम अपने टॉपिक में petitions under Hindu marriage act को समझेंगे 1955 में। आपका यूनिट 2 है। हिंदू मैरिज एक्ट में जो भी पिटीशन फाइल करते हो, चाहे आप रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स की बात करो, चाहे आप रेस्टिट्यूशन ऑफ, नहीं, चाहे आप जुडिशियल सेपरेशन की बात करो, चाहे डिवोर्स की बात करो 13, चाहे आप उसके अलावा थर्टीन बी पे बात करो, क्या नाम है, उसके अलावा आप इस पे बात कर सकते हैं, क्या बोलते हैं हम लोग उसको जनरली, you know, mutual consent. तो इसका फॉर्मेट क्या होगा उसके बारे में बात करेंगे, एफिडेविट का फॉर्मेट क्या होगा बात करेंगे।
तो ये section 9, section 10, section 11, section 13, section 24, section 25, section 26 of Hindu marriage act. Section 9 आपको पता है कंजुगल राइट्स का रेस्टिट्यूशन से है, 9 10 है judicial separation, 13 you know dissolution of marriage, section 11 void और नलिटी ऑफ मैरिज, मैरिज को खत्म कर दीजिए। सेक्शन 24 मेंटेनेंस पेंडेंट लाइट जिसको बोलते हैं, पढ़ा होगा फर्स्ट सेम में। Section 25 petition for alimony and maintenance, section fifty, uh, 26 petition for custody of children, बच्चों की कस्टडी के लिए। तो उसका फॉर्मेट क्या होगा? आप लॉयर हैं, आपसे कोई आके कह रहा है कि सर हमारे पति से हमको अलग रहना है, हमें डिवोर्स चाहिए, तो कोर्ट में उठ, उठे मुंह जाके थोड़ी ना बोल दोगे सर इसको अलग कर दीजिए, सर अलग रहना चाहती है। नहीं, ऐसा नहीं होगा ना। You will have to draft a case, you will have to present the case, you have to plead, plead the case. This is what the DPC, pleading is the key. और उस pleading को आज अपन समझेंगे कई सारे मुद्दों में। इस, इस नीचे जो आपका केसमेट में दिया वो फॉर्मेट दिया हुआ है कि कैसे कैसे चीजों को रखेंगे कोर्ट के सामने। अगर आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के सामने, डिस्ट्रिक्ट जज के सामने, अगर फैमिली कोर्ट के सामने रख रहे हैं तो फैमिली कोर्ट के सामने रखिएगा चीजों को। बात को समझ रहे हैं आप? क्या क्या लिखना है वो सारा चीज इसमें दिया हुआ है कि कहाँ पे मैट्रिमोनियल ऑफेंस हुआ था, कहाँ रहते थे, बच्चे हैं कि नहीं हैं, ये सारी चीजें मैं अभी फॉर्मेट में आपको बताने वाला हूँ। स्टार्ट करें फॉर्मेटिंग को। चलिए, सबसे पहला फॉर्मेट जो हमारा है, जिसको हम समझ-, समझने वाले हैं, वो हमारा ये नहीं है रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स नहीं है, बल्कि ये देखिए जो सारा फॉर्मेट दिया हुआ है इसको आप देख लीजिएगा पॉज करके। खैर इसको हम अभी बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। फैमिली कोर्ट में है तो प्रिंसिपल जज लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इस बात को समझाते हैं, अभी ढंग से समझाते हैं सब कुछ। सबसे पहले आप कुछ भी स्टार्ट करने से पहले इस चीज को ध्यान दीजिए। Section 13 divorce, section 13 of Hindu marriage act divorce की बात करता है। तो उसमें कहता है कि कोई भी marriage, any marriage solemnised whether before after the commencement of the act में और a petition presented by either the husband और द वाइफ, वो डिजॉल्व कर सकती है अपनी मैरिज को, डिक्री मांग सकती है डिवोर्स के किस किस ग्राउंड्स पे, या तो आपका जो अब दोनों हो, चाहे वाइफ या चाहे हस्बैंड हो, या तो वॉलेंटरी सेक्सुअल इंटरकोर्स किसी और पर्सन के साथ किया गया है अपने वाइफ या अपने हस्बैंड के अलावा, पहला ग्राउंड। दूसरा ग्राउंड, आपके जो प-, प-, पार्टनर है वो आपको क्रुएल्टी करता है आपके साथ, तब उस केस में आप कर सकते हैं। Third point, section one I, section one, one A, one B जिसको बोलते हैं, वन सी में, आ, आपको मैंने बोला वन बी में क्या बात करेंगे कि has deserted, uh, deserted the petitioner for more than 2 years immediately after the marriage. मतलब मैरिज नहीं है, जो पिटिशन फाइल कर रहे हो ना, इसके आप 2 साल पहले से अलग रह रहे हो, कुछ ऐसा आपको कंटिन्यूअस पीरियड के लिए छोड़ दिया गया है, कुछ भी ऐसा है। आगे या तो आप हिंदू नहीं रह जाते बाय रिलीजन, या उसके अंदर जो अभी आते हैं चीजें हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर, धर्म में नहीं रह पाते। हिंदू मतलब क्या क्या पता है ना आपको, बुद्धिज्म वगैरह सब है। उसके अलावा या तो मेंटली अनसाउंड है तब बोलेंगे, या तो आपको जुडिशियल सेपरेशन अलाउ कर दिया गया था फिर भी आप कोहेबिट नहीं कर पा रहे हो, रह नहीं पा रहे हो साथ में, ये सारी चीजें डिवोर्स का ग्राउंड बनती है।
उसके अलावा ये सारी चीजें लिखी हुई है, पहले से शादीशुदा था बताया नहीं, या बाद में कुछ ऐसा शादी हो जाता है तो बताया नहीं, जो भी ग्राउंड्स हैं डिवोर्स का वो सारे ग्राउंड्स मेंशन है, वो आपको पता होना चाहिए। नहीं भी पता है डजेंट मैटर, वो सारे आपके केसेस में दिए रहेंगे। मुद्दा इतना है कि सेक्शन तेरह को समझ लीजिए डिवोर्स वाला, कि सारे मुद्दे हैं इस पे मुद्दे पे आपको डिवोर्स मिल सकता है। अभी हम सेक्शन थर्टीन बी की बात नहीं कर रहे म्यूचुअल कंसेंट की, वो अपन करेंगे दूसरे फॉर्मेट में। चलते हैं इसका फॉर्मेट समझते हैं। देखिए ये सबसे पहले मैंने क्यों उठाया है, ये इसलिए उठाया है क्योंकि ये आपके लिए ना जानना बहुत आसान हो जाएगा। अगर आप इस चीज़ को समझ लोगे तो आपको जो भी चीज़ें हैं वो बहुत ईजिली आप और सारी चीज़ों को आप समझ जाएंगे। चलिए इसी, हाँ ये मेरा कॉन्सेप्ट है। तो हम बात कर रहे हैं मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट। पहला फॉर्मेटिंग जिसको हम सीख रहे हैं वो है डिक्री ऑफ डिवोर्स चाहिए हमको अंडरग्राउंड जो भी मेंशन है थर्टीन के अंदर, सेक्शन तेरह ऑफ हिंदू मैरिज एक्ट। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपके केसेस को आप पढ़िए ध्यान से, जो भी पेपर में आएगा उसमें आपको दो तीन चीजें निकालना पड़ेगा। पिटिशनर कौन है, रिस्पोंडेंट कौन है, पहला चीज। दूसरा, शादी कब कब हुई, कहाँ रहता था, पहले कहाँ रह रहा है, अब कहाँ रह रहा है, कोर्ट का, क्योंकि कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन वो मैटर करेगा जहां पे जो पिटिशनर जहां पे अभी रह रहा है, जहां पे वो रह रहा है वो ज्यूरिसडिक्शन में आएगा, तो ये आपको निकालना पड़ेगा क्वेश्चन से। थर्ड पॉइंट, उनके बच्चे हैं कि नहीं है, कौन सा ग्राउंड है, क्रुएल्टी का ग्राउंड है या फिर you know sexual intercourse का ग्राउंड है या मेंटल इंसाउंड है या जुडिशियल सेपरेशन में था और कोहेबिट नहीं कर पा रहा है, वो आपको निकालना पड़ेगा। अब इतनी सारे मुद्दे आपने निकाल लिए, नाउ केस को फॉर्म, ये मुद्दे मतलब निकाल लिए कहने का मतलब कि सामने वाले ने आकर आपसे सारी बातें कह दी, आपने उसमें से क्रक्स निकाल लिया अपने ऑफिस में बैठ के, अब उसको आप ड्राफ्ट करके pleading करने जा रहे हो। यही है ना, केस दिया कोई आपको क्वेश्चन में, तो यही ना मतलब हुआ कि वो बंदा आपसे आकर सामने कहता आपके चैम्बर में, घर पे, वही बातें आप लिखते, ड्राफ्ट करते, pleading करते, और वही चीज यहाँ पे है। कैसे करेंगे उस चीज को समझिए। सबसे ऊपर में लिखेंगे, चुपचाप सुनिएगा और दो तीन बार सुनिएगा, petition for dissolution of marriage by a decree of divorce. सबसे ऊपर में लिखा कि मैं सर पिटीशन डाल रहा हूं या डाल रही हूं, लॉयर हैं, फॉर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज, किसके लिए, मैरिज को डिसॉल्व कर लिए, by a decree of divorce, by a decree of divorce. The first statement that will be written in bold, you know, elements, dissolution of marriage, petition for dissolution of marriage by a decree of divorce, ये लिख दिया आपने। उसके नीचे लिखेंगे, सेंटर स्टेज में आपने लिखा petition for dissolution of marriage by you know by decree of divorce, उसके नीचे लिखेंगे कहां पे फाइल कर रहे हो, in the court of principal जज। मैंने आपको बोला अगर फैमिली कोर्ट है तो प्रिंसिपल जज आएगा, in the court of district जज है तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, अगर डिस्ट्रिक्ट जज आएगा, मान लीजिए फैमिली कोर्ट नहीं है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अप्लाई कर तो डिस्ट्रिक्ट जज लिखिए, फैमिली कोर्ट में अगर कर रहे हो तो प्रिंसिपल जज लिखना पड़ेगा। In the court of principal जज, family court, district south Delhi, उसके नीचे लिखिए Hindu marriage act H M A petition number जो आपको दिया जाएगा वो आपको लिखना नहीं है, ऑफ इतना ईयर 2017, 2020, 2022, 2025 जो भी है। तो सबसे पहले आपने ऊपर में क्या लिखा, petition for dissolution of marriage by decree of divorce, ऊपर में बोल्ड में, उसके नीचे लिखा आपने कि सर इन द, मतलब सर नहीं, in the court of principal जज family court south Delhi, Delhi जो भी है आपका, उसके नीचे फिर उसके जस्ट नीचे लिखना, लिखना है आपको H M A centre stage में H M A petition number इतना ऑफ ईयर इतना, इतना लिख दिया। उसके नीचे लेफ्ट साइड में लिखेंगे अपना नाम, इन द मैटर ऑफ अपना नाम, इन द मैटर ऑफ लिखा, उसके नीचे लिखेंगे अपना नाम, वाइफ ऑफ हस्बैंड ऑफ जो भी है लिखें, डॉटर ऑफ जो भी है, अपना एज, और उसके नीचे अपना रेसिडेंट ऑफ कहाँ के आप रहने वाले हैं। उसके बिल्कुल जहां पे रेसिडेंट ऑफ आपका खत्म हो ना, उसके बिल्कुल राइट साइड में आ जाइए, उसी लाइन में राइट साइड में, क्योंकि आपको लाइन वाली पेज दी जाती है, तो राइट साइड में आ जाइए, लिख दीजिए पिटिशनर। राइट साइड में आ जाइए, लिख दीजिए पिटिशनर, नीचे लिखिए वर्सेस सेंटर स्टेज में, फिर लिखिए लेफ्ट साइड में बंदे का नाम, एज, रेजिडेंट ऑफ, और उसके रेजिडेंट ऑफ के सामने लिख दीजिए रिस्पोंडेंट। इतनी बातें कर ली आपने तामझाम, समझ रहे हो आप। उसके नीचे लिखेंगे आप सेंटर स्टेज में कि आप पिटीशन डाल रहे हो किस चीज के लिए, petition for dissolution of marriage, जो आपने शुरू में लिखा था ना बाय डिक्री ऑफ डिवोर्स, आप सेम चीज यहां लिखोगे पर एक चीज ऐड करोगे कि इस सेक्शन के अंदर, और यही मैं कह रहा हूं आपको पता होना बहुत जरूरी है। अगर ग्राउंड बनता है, इसका नाम है, क्या नाम है, म्यूचुअल कंसेंट का, तो थर्टीन बी होगा, दोनों मिलकर कर रहे हैं तो थर्टीन बी। अगर आपके साथ मारपीट हो रही है तो आप सेक्शन तेरह में जाओगे ना, under section thirteen of Hindu marriage act. उसके नीचे लिखेंगे, क्या लिखेंगे उसके नीचे, आइए समझते हैं। उसके नीचे आप लिखेंगे सर, मतलब सर नहीं, मतलब बार बार मैं सर बोलूं तो मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि हम्बली आपको बोलना है। आप लिखेंगे उसके नीचे मोस्ट रिस्पेक्टफुली सोयत। सोयत, अभी सोयत का मतलब क्या होता है law में, बहुत ही रिस्पेक्टफुली, बहुत ही विनम्रता से आपने अनुरोध किया है। राइट साइड में लिखेंगे, आपने लिख दिया ना सर कि dissolution of marriage under section thirteen of Hindu marriage act, उसके नीचे लेफ्ट साइड में स्टार्ट करेंगे। आपने कॉलेज में लिखा होगा ना यार, स्कूल में, मोस्ट हम्बली रिस्पेक्टफुली या बैक टू स्टेट दैट, तबीयत खराब है नहीं आ पाएंगे, चार पांच दिन का छुट्टी दे दीजिए एंड ऑल एंड ऑल, ठीक है। तो ऐसे लिखना है मोस्ट रिस्पेक्टफुली सोयत। क्या रिस्पेक्टफुली सोयत, इसके पहले एक चीज याद रखिएगा, हर चीज को पैराग्राफ में लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। पैराग्राफ नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, वन टू थ्री फोर, अब ये वाला टू में नहीं, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके लिखना है आपको। ये, ये फॉर्मेट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए फॉर्मल प्रेजेंटेशन ही होता है pleading, बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर्मल प्रेजेंटेशन। तो आपने लिखा मोस्ट रिस्पेक्टफुली सोयत पैराग्राफ वन। पैराग्राफ वन में क्या लिखना है आपको, पैराग्राफ में थोड़ा सा फैक्ट देना पैराग्राफ वन में, sir that the marriage was solemnised. Sir मैं बोलूं सर लिखना नहीं है, मैं बार बार कहता हूं सर मत लिख देना वहां पर जाके, फिर कहोगे यार तुमने बोला था रवि भाई, मैं बोल रहा हूं नहीं, बार बार कह रहा हूं नहीं। Most respectfully Shwet, paragraph 1, that the marriage was solemnized between the parties. एक और चीज, आई एम बी आर, तुम, मैं, गया, आया, ये सब नहीं लिखना है, आलतू फालतू चीज नहीं। हमेशा बात होगी पार्टीज में, रिस्पोंडेंट में, पिटिशनर के टर्म्स में। सर मैं पिटिशनर हूं ये नहीं बोलना, आई एम और ये सब तो यूज ही नहीं होना है बिल्कुल भी। वो कहाँ यूज होगा वो मैं बताऊंगा, ठीक है। अफिडेविट में यूज होता है। पैराग्राफ 1 में क्या लिखना है कि सर, फिर सर नहीं लिखना है, मैं बार बार कह रहा हूं, that the marriage was solemnized between the parties according to Hindu rites. आपकी शादी हिंदू राइट्स से हो रखी है, बात आपको बताना है। That the marriage was solemnized between the parties according to Hindu rites and ceremonies on इतना तारीख को दिल्ली में हुआ था, और the said marriage is registered with the registrar of marriage. दूसरा टर्म, पहला स्टेटमेंट आपकी शादी सोलेमनाइज हो रखी है Hindu marriage act, Hindu rites and all and all, इतने तारीख को यहाँ। दूसरा स्टेटमेंट कि सर मैंने इस शादी को रजिस्ट्रार से क्या कर रखा है, रजिस्टर कर रखा है। और तीसरा स्टेटमेंट, उसकी एक कॉपी मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, यहाँ पे अटैच कर रही हूँ अपने स्टेटमेंट के साथ नीचे, मतलब अपनी, अपनी जो भी आपकी DRAFTING PLEADING है उसमें। तीन टर्म लिख दिया आपने, तीन सेंटेंस, बात खत्म। पैराग्राफ सेकंड आइए। पैराग्राफ सेकंड में आपको थोड़ा सा ना बैकग्राउंड देना पड़ता है अपने स्टेटस को, अपने एज का, अपने रेसिडेंस का। इसमें लिखेंगे that the status and place of residence, that the status and place of residence of the parties to the marriage before the marriage and at the time of filing the petition are as follows, are as follows. आपका स्टेटस, आपका लिविंग प्लेस, शादी के पहले क्या था, अभी कहां पे है, वो लिखना पड़ेगा। कैसे लिखेंगे? एक कॉलम बनाइएगा, कॉलम 1 ऐसे करके देखिए, ऐसे बना लिया, आसान होगा, आपकी कॉपी में दिया रहेगा, ऐसे बना लिया। अब एक तरफ आपको बिफोर मैरिज में तीन चीज लिखना है। बिफोर मैरिज में क्या क्या स्टेटस लिखनी है, हिंदू, बैचलर। दूसरा एज, अगर हस्बैंड है तो हस्बैंड का एज, अपना है तो अपना एज। प्लेस ऑफ रेसिडेंस, अगर हस्बैंड है तो हस्बैंड लिखिए, अपना एज लिखिए, शादी के समय, शादी के पहले कितना था, 22 साल। कहाँ रहते थे, मुंबई में रहते थे। उसके बाद सेम चीज वाइफ के लिए, शादी के पहले बैचलर हिंदू, उसके बाद उसका एज कहाँ रहती थी वो लिखना है। उसी के नीचे लिखना है शादी के मैरिज बाद या फिर at the time, at the time of filing the petition, अभी जहां पर पिटीशन फाइल कर रहे हो ना, जिस भी कोर्ट के ज्यूरिसडिक्शन में, वहां पे लिखना पड़ेगा आपको। अभी एज कितनी है, स्टेटस क्या है, Hindu, married, husband, age, Saket, same चीज साकेत में रह रहे हो, ऐसा लिखना पड़ेगा आपको। ये दो चीजें लिखनी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे पता चल जाता है कि आप हिंदू हैं कि नहीं हैं। हिंदू मतलब मैं हिंदू नहीं कह रहा हूं, हिंदू मैरिज एक्ट में आने वाले सारे धर्म, जिसकी भी शादी रजिस्टर हुई हिंदू मैरिज एक्ट से, जिस मैं सिंपली बोलूं जिसकी भी शादी एच एम एस से रजिस्टर हुई है। पैराग्राफ थर्ड, पैराग्राफ थर्ड में लिखेंगे that from the very beginning of the marriage, द बी, मतलब आपको पैराग्राफ थर्ड में क्या लिखना है कि that after the marriage of the petitioner and the respondent lived together as the husband and the wife and consummated their marriage at the residence of the spend, uh, respondent and out of the said wedlock child या children namely Barsa and Barkha, Barsa and A and all, जो भी आप वो चीजें लिखोगे, ध्रुव एंड राठी, ध्रुव एंड जो भी आपका चीजें, जो भी नाम है बच्चों का। मतलब दो चीज आपने अभी तक समझी, एक चीज आपने तीन चीज लिखी कि सर शादी हुई थी, एक रजिस्ट्रार से सर्टिफाई कर रखा है, उसका कॉपी यहाँ डाल रहा हूँ, नीचे स्टेटस लिखा, उसके नीचे आपने लिखा कि सर हम दोनों की शादी हुई थी, हम दोनों पति पत्नी के साथ रह रहे थे, हमारी शादी कंज्यूमेट हुई इनके घर पे ससुराल में हमारी, at the place of the residence of the you know respondent, और उनसे हमारा एक दो बच्चे हैं, वो बच्चों का एज और बच्चों का नाम आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद आप ये जो तीन चीजें मैंने बोला ना, ये तीन चीजें किसी भी मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट के लिए दिमाग में छाप लो, बार बार नहीं बोलूँगा, अब बार बार आपको लेकिन रटना है। ये तीन चीजें आपको हर जगह लिखनी पड़ेंगी, चाहे म्यूचुअल कंसेंट में हो, चाहे रिस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स हो, चाहे जुडिशियल सेपरेशन हो, चाहे मेंटेनेंस हो, कुछ भी हो, ये तीन चीजें आपको लिखनी है। चेंजेस चौथा और पांचवें में आता है, फोर्थ एंड फिफ्थ में। फोर्थ में आपको क्या लिखना है, थोड़ा सा फैक्ट को इन्हांस करना है। जो जो सेक्शन तेरह के अंदर ग्राउंड्स पे आप मांग रहे हो ना, वो सेक्शंस आपको लिखने पड़ेंगे। कैसे लिखोगे? That from the very beginning of the marriage the behaviour of the respondent was not good towards petitioner. मैं बोल रहा हूं ना, आपको ये नहीं लिखना कि मी, आप एडवोकेट हो, एडवोकेट ड्राफ्ट कर रहे हो ना, आपके खिलाफ थोड़ी ना हो रहा है, पिटिशनर की बात करेंगे ना यार। मी यूज ए आर तो करनी नहीं, नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूं नहीं करना है सब, लिखना भी मत, गलत हो जाएगा पूरा मजा खराब। That from the very beginning of the marriage the behavior of the respondent was not good towards petitioner. The respondent is habitual of daily drinking, gambling, lottery and all and all, and the respondent used to come after drinking, you know, and used to beat the petitioner mercilessly. The petitioner, you know, uh, uh, उसके बाद लिखना है कि the respondent used to demand lot of dowry, जो भी चीजें वो लिखना पड़ेगा। कहने का मतलब सेक्शन तेरह के ग्राउंड, जिसके ग्राउंड पे आप डिवोर्स के चीजों को फाइल कर रहे हो, जो आप डिवोर्स मांग रहे हो, वो उसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा सेक्शन तेरह में तीन चार स्टेटमेंट्स में। अगर इसके अलावा भी आपने कोई और ग्राउंड है, मान लीजिए एक ग्राउंड के अलावा दूसरा ग्राउंड भी है कि सर वो सेक्सुअल इंटरकोर्स भी किसी और के साथ किया हुआ है, या सर वो मेंटली अनसाउंड है, तो पैराग्राफ सिक्स में लिख दीजिए। पर पैराग्राफ नंबर और पैराग्राफ पॉइंट्स लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये लिख दिया आपने। उसके अलावा उसके नीचे लिखिए कि at the place of the, uh, respondents, uh, you know, residence, uh, the family of the respondent and the respondent itself used to, uh, abuse me, used to, you know, uh, use parliamentary language and used to insult, uh, me नहीं, used to insult the petitioner in front of every single, uh, relatives and parents of the respondent. Petitioner को बेइज्जत किया करता था, इंसल्ट किया करता था, मारता था, पीटता था। ये सारी चीजें लिखनी पड़ेगी आपको।
And after that on, on the very occasion at the place of the respondent, uh, some panchayats were also you know, uh, established, जहाँ पर पंचायत मतलब कुछ बात लोग आए थे, बातचीत हुई थी, बहुत समझाने का ट्राई किया, हमारी फैमिली ने भी समझाया। The petitioner's family also you know advised the respondent, the respondent family also advise the respondent, अगर वो इन्वॉल्व नहीं है तो the relatives, the friends of the respondent also advise to not beat, not abuse the wife, the you know the petitioner. ये सारी चीज़ें दो तीन पैराग्राफ में लिख दिया आपने, उसके नीचे लिखेंगे आप। अब देखिए यही चीज चेंज होगा हर जगह। चौथा पॉइंट, पांचवा पॉइंट और छठा पॉइंट आपके पिटिशनर का, आपने जिस जिस ग्राउंड पे मांगा है ना वो चेंज होगा, कुछ और ग्राउंड है वो चेंज होगा। आपने इसके बारे में पंचायत वगैरह बैठाया नहीं बैठाया, बातचीत हुई, समझाया समझाया गया कि नहीं समझाया गया, वो बातें लिख दी आपने। हल्का, ज्यादा नहीं, दुनिया भर की बातें नहीं लिखनी कि मटेरियल फैक्ट्स पूरा आपने लिख दिया, नहीं, मतलब कुछ भी मटेरियल फैक्ट्स के अलावा लिख रहे हो, सब पॉइंट की बातें, इतनी बातें लिख ली आपने। उसके बाद लिखोगे आप कि in, in nowhere manner the petitioner accepted and condoned the behaviour of the respondent. मैंने बिहेवियर जो रिस्पोंडेंट का तो उसको कहीं से भी माना नहीं, मतलब मेरी अस्मिता को ठेस पहुंचाई गई फिर भी मैं उसकी बातों को मान रही थी। तो आप यार ये फिर कोर्ट के सामने ऐसा इंप्रेशन डाला, डाला जाता है कि बड़े ही मतलब आप वो बहुत ही पहले आपने हिम्मत हार गई। आपको लिखना पड़ेगा कि नहीं, हमने नहीं माना, हमने कंडोन नहीं करा इन एनी हाउ। बट अलग पैराग्राफ में आप लिख सकते हो कि despite all the things the petitioner use to you know, uh, uh, you know, uh, कि, uh, रिस्पोंडेंट का वो जो भी मैटर था उसको इसलिए सुन लेती थी क्योंकि वो अपने मटेरियल लाइफ को, अपने मैरिड लाइफ को क्या करते थे, बचाना चाहते थे। That the petitioner bears all types of cruelties because the petitioner wanted to save her married life and do not want to spoil her life and the and the you know life of the children of the petitioner and the respondent. Many times the parents and relative advised the respondent to get off the drink and to behave properly, but to no use. The, the petitioner also tried to advise the respondent many times, counseling वगैरह हुआ पर कुछ नहीं हुआ। ये बातें आप लिख सकते हो। उसके नीचे लिखिएगा कि मैंने कभी भी उनके क्रूएल्टी को कंडोन नहीं करा। The petitioner never accepted and condoned the cruelty you know committed by the respondent, कभी एक्सेप्टेंस नहीं करी। That the respondent had deserted the petitioner on many grounds, the petitioner, the petitioner is entitled for a decree of divorce on the grounds of cruelty and desertion. ये बातें आपको लिखना पड़ेगा, आप उसके साथ नहीं रह सकते। उसके नीचे लिखोगे आप, ये सारी चीज समझ रहे हो। ये जो तीन चीजें मैंने बताई ना ग्राउंड वाला, वही ग्राउंड हर जगह चेंज होगा, क्योंकि ग्राउंड ही चेंज होगा ना, बाकी पैटर्न तो सेम है। बाकी म्यूचुअल कंसेंट वाले में क्या आ जाता है वो मैं बताऊंगा कि यहाँ पे पिटिशनर रिस्पोंडेंट का थोड़ा सा चेंज आ जाता है, वो भी आप सुन लीजिएगा तो समझ में आ जाएगा। आगे लिखेंगे कि that the petition is not prescribed in collusion with the respondent, मतलब रिस्पोंडेंट के साथ मिलकर आपने कोर्ट के साथ गलत नहीं करा है, फ्रॉड नहीं करा है। कोल्यूजन मतलब फ्रॉडिंग होता है, कोर्ट का टाइम जाहिर नहीं करा आपने, मतलब आपने फैक्ट्स को वो नहीं करा, स्टील नहीं करा है, फैक्ट को छुपाया नहीं, आपने सारे फैक्ट्स को रखा है सामने, क्योंकि अगर जितने फैक्ट्स रखोगे वो फैक्ट का एफिडेविट बनता है, आपको अंडरटेकिंग देना पड़ेगा कि मैं मान रही हूँ सारी बातें, और वो भी ये भी लिखना पड़ता है कि मैंने प्रेशर में नहीं लिखा है। इसलिए बहुत मैटर करता है इस स्टेटमेंट को कि that the petition is not prescribed in collusion with the respondent. आगे लिखेंगे कि that there has not been any delay, unnecessary delay और improper delay in filing the petition. ये भी तो बताओ कितना दिन तक क्यों सह रहे थे, क्यों डिले करा, पूछेंगे आपसे कोर्ट में तो कहोगे कि सर मैं अपनी शादी को बचाना चाहती थी और मुझे नहीं लगता मैंने बहुत ज्यादा डिले करा है, तो लिखना पड़ेगा that there is not unnecessary delay और नो अननेसेसरी डिले और improper delay in filing the petition. उसके नीचे लिखेंगे that there is no other legal grounds जिसके बेसिस पे मुझे रिलीफ क्यों नहीं मिलना चाहिए, why, why relief should not be granted. आपको ये भी तो कोर्ट को बताना पड़ेगा कि सर मुझे ऐसा लगता है कि मैंने सारी चीजों को मान लिया है, सारी चीज लिख दी है और कोई ऐसा लीगल ग्राउंड नहीं बचा है जिसके बेसिस पे मुझे मैंने रिलीफ नहीं मिलना चाहिए। उसके बाद लास्ट पॉइंट कि कोई और ऐसा प्रोसीडिंग इसी केस से रिलेटेड कोर्ट में नहीं चल रहा है, ये बात आपको लिखना पड़ेगा that there is no ongoing process of any proceeding before any of the court in India regarding the same issue और हैज बीन डन। अगर किया गया है तो आपको उसका स्टेटमेंट देना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा कि कौन से कोर्ट में हुआ था, पार्टीज कौन-कौन थे, कि कब हुआ था, पिटीशन नंबर क्या था, एडवोकेट भी नाम चाहो तो आप लिख सकते हो, एरिया लिखना पड़ेगा, कौन से जगह पे हुआ था, किस जगह पे हुआ था, ये सारी चीजें, रिजल्ट क्या हुआ, वो सारी बातें आपको लिखनी पड़ेगी अगर हुआ है तो। वो केस में देखना पड़ेगा, केस में दिया हुआ है कि नहीं, कि ऑलरेडी आपके साथ ऐसा पहले भी पटियाला कोर्ट में या फिर किसी और कोर्ट में हो रखा था, वापस से आपने साकेत कोर्ट में अप्लाई करें तो पटियाला कोर्ट की सारी बातें आपको लिखनी पड़ेगी या किसी और फैमिली कोर्ट की चीजें आपको लिखनी पड़ेगी। उसके अलावा लास्ट पॉइंट कि फिर से इतनी सारी बातें कह दी, अब लिखोगे आप that the marriage was solemnised. अब आप इतनी सारी बातें कह दी, अब आप लिखोगे कि हमारी जो मैरिज है वो सोलेमनाइज्ड हुई थी कहां, रोहिणी में। हम रह कहां रहे थे, विश्वविद्यालय में। अभी कहां रह रहे हैं, साकेत में। इसीलिए साकेत कोर्ट की जुरिस्डिक्शन बनती है, ये बताना बहुत इंपॉर्टेंट है। लिखना पड़ेगा that the marriage was solemnized at Rohini, the parties last resided together at Vishwavidyalaya, the parties are now residing at Saket and other. अगर आप मान लो आप लड़की हो साकेत में रह रहे हो, आपका बंदा मान लो विश्वविद्यालय में ही रह रहा है, आप अपने घर आ गए साकेत में, तो आपको साकेत, आप तो पिटीशन फाइल करोगे साकेत में ही ना, तो आप लिखोगे at Saket and the respondent at Vishwavidyalaya, and that is why the local limits of the jurisdiction of this court come into being. बता दिया कोर्ट को जुरिस्डिक्शन। लास्ट पॉइंट खत्म करेंगे, that the honourable court has jurisdiction to try and entertain the petition. Got it? ये बातें हो गई। अब आप ध्यान से सुनिए, मैं आपको रिपीट दिला रहा हूं। सबसे पहले आपने लिखा petition for dissolution of marriage by decree of divorce, उसके नीचे लिखा in the, in the court of principal जज, family court Delhi, H M A petition number, in the matter of, सारी चीजें मैंने आपको बताई कहां पे खत्म करते हैं पिटीशन, रिस्पोंडेंट की बातें हो गई। फिर से लिखेंगे सेक्शन ब्रॉड में लिखेंगे under section 13, most respectfully सोयत, पैराग्राफ 1, आपने लिखा तीन स्टेटमेंट कि हमारी शादी इतने तारीख को इतने बजे कंज्यूमेट मतलब वो सोलेमनाइज हुई थी, registrar, registrar of marriage certification है उसका कॉपी मैं सर्टिफाइड, सर्टिफाइड कॉपी इस मैटर के साथ चिपका रही हूँ here in with. Second point लिखेंगे स्टेटस, शादी के पहले शादी के बाद दोनों का स्टेटस क्या था, रिलीजन क्या था, एज क्या था, कहाँ रहते थे, अभी कहाँ रह रहे हैं। थर्ड पॉइंट सेक्स, बच, मतलब वो बच्चों का सेक्स, बच्चों का मैरिज, मैरिज करें यार, बच्चों का उम्र, कि हम लोग शादी के बाद एक साथ रह रहे थे पति पत्नी के रूप में, हम लोगों की शादी कंज्यूमेट हुई at the place of the respondents residence, और उसके बाद हमारे दो बच्चे हैं, तीन बच्चे, उनका नाम, उनका एज, अभी वो कहाँ रह रहे हैं, अगर चाहो तो भी आप लिख सकते हो। उसके बाद चौथा, पाँचवें, छठे पॉइंट में आप अपने फाइंडिंग्स को लिखोगे, अपने सेक्शंस को मेंशन करोगे, सेक्शन के ग्राउंड्स को मेंशन करोगे, और ये लिखोगे कि हमने बहुत समझाने का ट्राई करा, नहीं माने, मैंने उसके सारी बातें मानी एंड ऑल एंड ऑल, क्यों वो सारी बातें आप लिखोगे कुछ फैक्ट्स के साथ, मटेरियल फैक्ट के साथ। उसके बाद तीन चार चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। मैंने कभी भी इनके स्टेटमेंट को कंडोन नहीं करा, मतलब कभी भी एक्सेप्ट नहीं करा क्रुएल्टी को। उसके बाद कभी भी मैंने अननेसेसरी डिले नहीं करा, मैंने कोर्ट, हम, मैंने रिस्पोंडेंट के साथ मिलकर कोर्ट के साथ कोई यू नो, कोर्ट का वक्त जाहिर नहीं कर रही हूँ, कोल्यूजन विथ रिस्पोंडेंट के साथ मतलब मैं कोई, कोई भी कोर्ट का समय बर्बाद नहीं कर रही हूँ। That the petition is not presented in collusion with the respondent, ये बात लिखना पड़ेगा। उसके बाद पहले कोई ऐसा नहीं हो रखा है, अगर हो रखा है तो सारा स्टेटमेंट देना पड़ेगा। उसके बाद कि मैं, मेरी शादी इतनी इतनी तारीख को यहाँ हुई थी, अभी वो यहाँ रह रहा है, पहले यहाँ रहते थे, अभी वो यहाँ रह रहे हैं, मैं यहाँ रह रही हूँ, इसलिए सर आपकी लिमिट आती है। उसके बाद नीचे sir that is why your limit comes into being, court की जुरिस्डिक्शन आती है, और उसके बाद इंटरटेन किया जाए। फिर पिटिशनर का नाम, एडवोकेट का नाम, प्रेयर में प्रेयर क्या लिखोगे, अब उसके बाद नीचे लिखोगे प्रेयर, प्रेयर में क्या लिखोगे कि सर, बार बार कह रहा हूँ सर लिखना नहीं है, बार बार पता नहीं मेरे मुंह से क्यों निकल जा रहा है। In view of the facts and circumstances that is mentioned above, it is therefore most respectfully and humbly prayed that honorable court may please to grant a decree of divorce under section 13 of the HMA in favor of petitioner, and anything if the court feels for the, uh, justice, the court can grant to me, me नहीं, to the petitioner. Petitioner का नाम, थ्रू एडवोकेट का नाम, डेट, वेरिफिकेशन करके साइन करिए। लास्ट में एक और स्टेप बचता है वेरिफिकेशन, वो कैसे हो जाएगा आपका, वेरिफिकेशन में हो जाएगा, नीचे वही लिख दीजिएगा वेरिफिकेशन, प्रेयर के बाद नीचे वेरिफिकेशन कि that above named petitioner states that on solemn affirmation that paras 1 to paras 9, ये मेरे को कंफर्म पता थे, of the petition are true to the petitioner's knowledge and paras 9 to 12 and 13, मुझे नहीं पता शायद आ, आ, कुछ ऐसा केस पहले हो रखा है कि नहीं हो रखा है, मुझे नहीं पता, नहीं पता तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, एक्सेप्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि सर मेरे नॉलेज में मुझे लगता है कि ये शायद मुझे बिलीव है कि मुझे सच लगता है इसलिए मैंने इसके बारे में बात करी है, पर जिसके बारे में आपको कंफर्मेशन पता है वो पैराग्राफ लिखना पड़ेगा। दैट द एबव वेरिफिकेशन लिखिएगा, the above named petitioner states on solemn affirmation that paras 1 to 6 of the petition are true to the petitioner's knowledge and paras 6 to 12 are true to the petitioner information received and believed to be true by him or her. अगर सब पता है तो सब लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। वेरीफाइड कहाँ, साकेत में प्लेस और पिटिशनर का साइन, बात खत्म। ये हो गया फॉर्मेट। इसका एफिडेविट कैसे बनता है वो देखिए।
अफिडेविट इंपॉर्टेंट है, आपको हर केस में अफिडेविट लिखना पड़ेगा भाई, दिमाग में डाल लो, अफिडेविट के बिना काम चलेगा नहीं। अफिडेविट लिखना पड़ेगा, या तो केस में दिया हुआ नहीं दिया हुआ तो भी लिखना पड़ेगा। अफिडेविट मतलब कि कलेक्शन ऑफ स्टेटमेंट जो आपने बोला है ना, उसको आप वेरीफाई कर रहे हो अपने हाथों से लिखकर साइन करके, सर मैं दे रही हूँ, मैं इस बात को अंडरटेकिंग मानती हूँ। जैसे एग्जाम देने जाते थे कोरोना में तो नहीं आता था कि आप कोरोना की गाइडलाइंस को फॉलो करें, कुछ होता है तो उसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल खुद होंगे, अगर आप नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा, यस सर साइन कर दिए थे। तो affidavit is what the collection of your statement by and signed by you. तो अफिडेविट कैसे बनता है? सेम चीज, in the court of principal जज फैमिली कोर्ट रोहिणी, जहां भी है आपका सेम चीज, प्रिंसिपल जज फैमिली कोर्ट डिस्ट्रिक्ट एच एम ए petition number and all. इसमें ये सब मत लिखिएगा कि डिग्री ऑफ डिवोर्स, ये सब तो आपको लिखना ही नहीं है, ये सब तो आपने फॉर्मेट में लिखा ना। आप अफिडेविट कर रहे हो किस चीज का, जो क्लेम्स आपने करे हैं। सो अफिडेविट कहाँ कर रहे हो? In the court of principal जज family court Rohini court district Delhi H M A petition number and all and all. बस इन द मैटर ऑफ अपना नाम, पिटिशनर, सामने वाले का नाम, रिस्पोंडेंट, सेम चीज। पर वो मत लिखिएगा डिग्री वाला जो मैं बार बार कह रहा हूं आपसे, ये वाला टर्म कहाँ गया, ये नहीं लिखना है। In the court of principal जज फैमिली क्या ना, ये petition for dissolution of marriage by decree of divorce, ये चीज नहीं लिखनी। डायरेक्ट आपको लिखना है कि सर हमें, मैं स्टेटमेंट किसके लिए दे रहा हूँ, in the court of family principal जज family court Rohini court district Delhi and all. उसके नीचे लिखिएगा अफिडेविट ऑफ श्रीमती, जो भी है आप, मिस्टर नाम, अपना नाम, wife and daughter of aged about the residence of जहां भी है वो चीज आप लिखिएगा। अपने बारे में एफिडेविट और अपना रेसिडेंस के बारे में आप कंफर्मेशन करके खत्म करिएगा। अफिडेविट देना कैसे है, इसमें आई वर्ड से स्टार्ट करिएगा। आई, आई कभी भी देखो अफिडेविट में बी नहीं यूज होता है, क्यों? अफिडेविट आपके स्टेटमेंट अपने होते हैं और आप उसके रिस्पॉन्सिबल खुद होते हो। तो I the above named deponent, deponent मतलब कि आप जो सारी बातें कह रहे हो वो डिपोनेंट हो गया। I the above named deponent do hereby solemnly affirm and declare as under, क्या क्या अंडर डिक्लेयर कर रहे हो भाई, क्या क्या आप एक्सेप्ट कर रहे हो कि जो भी that I am the petitioner in the aforesaid manner and as such I am well aware about the facts of the present case and thus competent to depose the case. कि सर मैं आई एम द पिटिशनर, मैं पिटिशनर इस अफोरसेड मैटर का, और I am well aware about the facts, और कुछ भी जो इसका डिपोज होगा कैसे वो भी मुझे पता है। दैट उसके बाद लिखेंगे सेकंड पैराग्राफ में कि मेरी मैरिज इतने तारीख को इतने बजे हिंदू राइट से कंज्यूमेट हुई थी, यहाँ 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 बातें लिखोगे आप जो वहाँ पैराग्राफ बारह में लिखा आपने। थर्ड लिखोगे कि हमने आपके रिस्पॉन्डेंट के साथ मिलकर कोर्ट का कोई भी समय जाहिर नहीं करा है, that the petition, present petition has not been presented in collusion with the respondent, that the present petition has not been presented in collusion with the respondent. Fourth point paragraph में that there is no improper delay, वापस सेम चीज, और हमने कहीं से भी फ्रॉड वगैरह प्रेशर वगैरह में चीजें नहीं लिखी, आपको लिखना पड़ेगा that the, that the consent for filing the case present petition has not been obtained by fraud, you know, force, pressure और अनड्यू इन्फ्लुएंस। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, लिखना पड़ेगा।
एंड द लास्ट में कि जो भी कंटेंट्स हैं इसके एक्ट के अंदर, हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर मेरे, मेरे इंस्ट्रक्शंस पे किए गए, काउंसिल ने जो भी लिखा है मेरे कहने पे लिखा है, मैं इस बात को समझती हूँ, मेरे यू नो सारे फैक्ट्स को समझती हूँ, मेरे फैक्ट्स जो मैंने बताए वो सही हैं, ट्रू हैं, और जो भी फैक्ट्स मैंने दिए हैं वो मेरे कहने पे मेरे काउंसिल ने बातों को लिखी है। डेपोनेंट वेरिफिकेशन करके कि सर ये स्टेटमेंट इतने तारीख को इतने बजे फॉर्म कर रही हूँ, I RAVI Chandra do hereby you know verify on this day of इतना इतना that the contents of the above affidavit was true and correct to my knowledge, that's it. ये एफिडेविट बहुत मैटर करता है। आपको एक केस से समझाता हूं, इस केस को समझिए। ये आपका 2020 का केस है, उससे समझते हैं कॉलेज का ही, कि मैरिज ब्रीति और बियान के बीच दिल्ली में सोलह दो हज़ार सत्रह कोई हिंदू राइट्स अकॉर्डिंग से सर्विस सेरेमनी सब कुछ हुआ। शादी के बाद पता चला कि उसका बंदा जॉबलेस है और शादी के लिए बार बार पैसे के लिए बार बार उसको घर से लाने के लिए फोर्स कर रहा है। 5 लाख का डिमांड किया गया, घर उसको नया कार खरीदना था, रिफ्यूज कर दिया गया, उसके साथ मारपीट हुई, हैरासमेंट हुआ, टॉर्चर हुआ, हॉस्पिटलाइज भी हुई। फिर हॉस्पिटलाइजेशन के बाद घर आई तो अपने घर चली गई मायके, वहाँ से वापस जब ससुराल गई अपने भाई के साथ ज्वेलरी वगैरह ले आते हैं तो इंसल्ट हुआ, कुछ लाने नहीं दिया गया, तो डिवोर्स के लिए फाइल करती है। सेम चीज़ है, अफिडेविट देखो खुद लिखा हुआ, draft divorce petition for her along with an affidavit. तो एफिडेविट तो लिखना ही लगाना ही पड़ेगा आपको ना यार। चलिए अब इसका आंसर कैसे होगा, देखिए देखिए आंसर पहले बताने से पहले I would request everybody to please support monetarily in any way if you want. Any single monetarily support would be highly welcomed, appreciable. This is my UPI number, my you know scanner, WhatsApp number. आपको अगर अच्छा लगता है तो प्लीज डू इट, क्योंकि अच्छा लगेगा मुझे भी ना, क्योंकि it's all about at the end of the day it's all about something कि आपको भी पता है क्या है, ठीक है। खैर लेट इट बी, बार बार मैं कई वीडियोज में कह चुका हूँ, अब नहीं कहूँगा, लेट इट बी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सेम पैटर्न को समझिए। सबसे पहले मैंने बोला था कि लिखना है petition for dissolution of marriage by decree of divorce, लिखा आपने। उसके बाद in the court of principal जज family court district Delhi, Delhi H M A petition number लिखा, बोला था ना आपको। इन द मैटर ऑफ नाम, फादर ऑफ मतलब सन ऑफ डॉटर जो भी हैं आप, पिटिशनर वर्सेज रेजिडेंट ऑफ जो भी हमने आपको बताया था मैंने सारी कुछ लिखी आपने। उसके नीचे आपको बड़े में लिखना था सेक्शन 13 के अंदर सेम चीज, petition for dissolution of marriage under section 13 of the Hindu marriage act 1955, इतना लिखा। उसके बाद मोस्ट रिस्पेक्टफुली श्वेत तीन स्टेटमेंट बताया था मैंने आपको कि आपकी शादी इतने तारीख को इतने बजे हुई, कहाँ बताया, 2017 को बताया, इसमें फैक्ट में दिया हुआ है ना 2017, ध्यान से देखो 2017 लिखा हुआ है, 7 जनवरी 2017, तो उतनी तारीख को लिखा। और आपकी शादी रजिस्ट्रार मैरिज में रजिस्टर हो गई, उसका कॉपी यहाँ पे आप लगा रहे हैं। उसमें बोला था मैंने status of place of residence वगैरह आपको लिखना, before marriage at the place of timing, जब पिटीशन फाइल कर रहे हो तब आपको लिखना, शादी के पहले शादी के बाद क्या सिचुएशन था, बैचलर हो, हिंदू हो, नहीं हो, नहीं हो, जो भी है। उसके बाद पैराग्राफ 3 में आपने बच्चों के बारे में बताना है कि आपकी शादी कंज्यूमेट हुई आपके रिस्पोंडेंट के वहाँ पे घर पे रेजिडेंस पे, उसके बाद आपके 2-3 बच्चे हैं जो भी आपके बारे में लिखना है। चौथा पांचवा छठा पॉइंट आपको बताया मैंने, सेक्शन 13 को आपको मेंशन करना है, टॉर्चरिंग कर रहा है जो भी कर रहा है। उसके बाद आपको लिखना था कि किसी भी यू नो मैनर में मैंने क्रुएल्टी को कंडोन नहीं करा, एक्सेप्ट नहीं करा। उसके बाद अननेसेसरी डिले नहीं करा। उसके बाद कोई ऐसा लीगल ग्राउंड नहीं है जो मुझे नहीं लगता उस पर मुझे नहीं मिलना चाहिए, रिलीफ मुझे मिलना चाहिए, ये बात भी पता है। उसके नीचे किसके ऐसी कोई प्रोसीडिंग पहले नहीं हुई, अगर हुई है तो आप लिखिए उसके बारे में, प्रोसीडिंग का कॉन्सेप्ट लिखिए, मैरिज का पूरा वो लिखिए डेटा कि हाँ ऐसे ऐसे होना है, सारा कुछ यहाँ हुआ था। फिर इलेवेंथ में कि आपकी शादी ये सोलमाइज हुई थी यहाँ पे, आप पहले यहाँ रहते थे, अभी आप यहाँ रह रहे हो, आपका बंदा यहाँ रह रहा है, इसलिए आपकी जुरिस्डिक्शन बनती है कोर्ट की। लास्ट दो लाइन है ना पैराग्राफ जुरिस्डिक्शन के लिए लिखी जाती है। और लास्ट सेंटेंस लिखा आपने कि on, on this that this honourable court has jurisdiction to try and entertain the petition, क्योंकि आपने बता दिया ना कि आप आपके कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में रह रहे हैं। प्रेयर में आपको पता है कि मुझे इन सब बेसिस पे लगता है कि सर पिटिशनर को क्या मिलना चाहिए फेवर में, सेक्शन 13 के बेसिस पे ग्राउंड को के जो भी है उसके बेसिस पे म्यूचुअल कंसेंट, क्या नाम है यार, ग्राउंड के बेसिस पे, अ, डिवोर्स मिलना चाहिए, और कोई भी ऐसा, अ, रिलीफ और डायरेक्शन जो कोर्ट को लगता है। पिटिशनर एडवोकेट वेरिफिकेशन मैंने आपको बताया था कि पैराज 1 से इतना इतना तक ठीक है, पैराज इतना इतना तक ठीक है, पिटिशनर के साथ बात खत्म। और एफिडेविट में सब कुछ मैंने आपको बताया था, एफिडेविट में कैसे लिखना है, in the court of principal जज, family court, Rohini court and all and all. And sir मेरे प्रेशर में नहीं लिखा गया, जो सारी चीज़ मैंने आपको बताई एक बार वापस देख लीजिएगा। ये ऐसे आंसर लिखने का फॉर्मेट है। ये हुए आपके आंसर्स। ये सेम चीज मैं कह रहा हूं ना, ये सेम चीज चाहे आप रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स लगाओ, सेक्शन 9 लगाओ, देखो सेक्शन 9 में restitution of conjugal rights same चीज आएगा, जहां सेक्शन 13 था वहां सेक्शन 9 हो जाएगा। ग्राउंड्स 3 सबसे लास्ट शुरू के 3, लास्ट के 4-5 पैराग्राफ बिल्कुल सेम होंगे। पैराग्राफ चेंज कहां से आएगा, 4 5 6 में, कि सर इसमें, इसमें ग्राउंड ए लगेगा, अ, कितने दिन से अलग रह रहे हैं इसलिए हमारे जो यू नो क्या नाम है restitution of conjugal rights grant किया जाए। बाकी सारी चीजें सेम होगी, एवरीथिंग विल बी सेम, सब कुछ सेम, एकदम दिमाग में डाल लीजिए, कोई भी चीज उल्टा पुल्टा मत करिएगा। अभी जहां पे चेंज आएगा वो मैं बताऊंगा। सेक्शन 9 हो गया, सेक्शन 10 में भी सेम चीज लगेगा, जुडिशियल सेपरेशन वाली बात में भी कोई चेंज यहाँ पे भी नहीं आएगा, सब कुछ सेम, बस वहाँ टेन, यहाँ पे ट्वेंटी थर्टीन था वहाँ पे 10 होगा, बाकी ग्राउंड 4 5 6 मैंने आपको बताया पैराग्राफ में चेंज, ग्राउंड्स चेंज करना है आपको। बाकी आपने कोई डिले नहीं करा, आपने एक्सेप्टेंस नहीं करी, हमको नहीं लगता कि कोई ऐसा गलती करेंगे हमको ग्राउंड नहीं मिल, जिसमें हमको, अ, जुडिशियल सेपरेशन नहीं मिलना चाहिए। अगर पहले हो रखा है तो उसके बारे में लिखिए आप, ये बातें लिखनी है। जो चीज चेंज होगी वो होगी एक जगह, वो होगी म्यूचुअल कंसेंट में। म्यूचुअल कंसेंट में क्या चेंज होगा, सेक्शन थर्टीन बी। सेक्शन थर्टीन बी कहता है कि दोनों ने मिलकर सहमति जताई है कि हमें अलग होना है, हमें, हमें डिवोर्स दे दीजिए। इसमें चेंज बड़ा माइन्यूट सा है पर बड़ा इंपॉर्टेंट सा चेंज है ब्रो, समझो बात को। सब कुछ सेम लिखेंगे आप, शुरू में dissolution of marriage by the decree of divorce by mutual consent, by mutual consent, decree of divorce by mutual consent, ऊपर में लिख दिया म्यूचुअल कंसेंट। और फिर नीचे जहां पे बोल्ड लिखना था वहां पे लिखोगे section thirteen B of Hindu marriage act. पर, पर बीच में चेंज आएगा एक, उसमें इसमें क्या चेंज आएगा आप खुद बताइए। जब आप म्यूचुअल कंसेंट से अलग हो रहे हैं तो पिटिशनर तो आप दोनों हैं ना, आप पति हैं और पत्नी हैं, दोनों हैं, तो आप दोनों ही कोर्ट के पास गए, आप दोनों ही चाह रहे हैं अलग हो जाना, तो कोई ऐसा तो नहीं कि आप क्लेम कर रहे हो और सामने वाला जवाब देगा, नहीं, you both are the petitioners और काउंसिल एक ही है, वो दोनों आप, वो एक काउंसिल आप दोनों के लिए फाइट कर रहा है कि सर इनको अलग कर दिया जाए, डिवोर्स दे दिया जाए म्यूचुअल कंसेंट से। तो यहाँ पे पिटिशनर नंबर वन और पिटिशनर नंबर टू होगा, रिस्पोंडेंट नहीं होगा। तो जहाँ जहाँ बार बार रिस्पोंडेंट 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 यूज कर रहे थे वहाँ petitioner number two petitioner number one use होगा, बाकी सब कुछ सेम। ग्राउंड आपको बताना पड़ेगा सेक्शन पैराग्राफ फोर में कि सर हमारी शादी को इतने, हमारी शादी क्यों आप म्यूचुअल कंसेंट हो रहे हो सर, हम लोग मतलब माइंडसेट नहीं हो पा रहा, हमारे बॉन्डिंग्स नहीं सेट कर पा रहे सर, इनके फैमिली के साथ हमारी चीज़ें इशू नहीं कर पा रही, जो भी आपका ग्राउंड है म्यूचुअल कंसेंट का बता देता हूँ, सब बताना पड़ता है यार। सेक्शन थर्टीन बी को देखो, Subject to the provisions of the Act, a petition for dissolution of marriage by decree of divorce may be presented to the district court by both the parties to a marriage, by both the parties to a marriage together, together दोनों मिलकर, where such marriage was solemnized under Hindu Marriage Act जो भी है, किस किस ग्राउंड पे, that सेपरेटली कितने साल से आप रह रहे हो, एक, एक साल से ज्यादा साल से अलग रह रहे हो, that they have not been able to live together and they have been mutually agreed that the marriage should be dissolved। पहला पॉइंट। आप ऐसे कैसे करके बाकी जो अठारह महीने से अंदर कर सकते हो वो, वो अलग चीज़ है, मेरे को मुद्दा बताना था आपको, ठीक है। कहाँ गया यार, तो इतने सारे लगा दिया ना कि खुद ही कंफ्यूजन हो रही बहुत, कहाँ कौन सा ये था म्यूचुअल कंसेंट वाला। आपको समझे म्यूचुअल कंसेंट ग्राउंड आपको पैराग्राफ फोर में लिखना है ब्रो, पैराग्राफ फोर में ग्राउंड लिख दिया आपने, उसके बाद हमें नहीं लगता हमने कोई अननेसेसरी डिले करा है, हमने एक दूसरे की कभी चीज़ों को कंडोन करा है, या फिर कंडोन वाला पॉइंट आप चाहो तो इसमें हटा सकते हो, कोई ऐसा चीज़ है नहीं, ठीक है। या फिर आप उसके बाद लिख सकते हो कि कोई हमने म्यूचुअल फ्रॉड नहीं करा है सर, हम दोनों ने मिलकर ना, that the mutual consent has not been obtained by force, fraud और अनड्यू इन्फ्लुएंस। ये जो म्यूचुअल कंसेंट आप कर रहे हो, आप कहीं से भी फोर्स और अनड्यू प्रेशर में नहीं कर रहे हो। उसके बाद ये एक पॉइंट एक्स्ट्रा आपको लिखना पड़ेगा पैराग्राफ सिक्स पे, that the mutual consent has not been obtained by force, fraud और अनड्यू इन्फ्लुएंस, जो वो क्या नाम था कंडोनिंग वाला पॉइंट था, उसके जगह ये लिखना पड़ेगा आपको। उसके नीचे that the petition is not presented in collusion with the petitioner number one two, चाहे आप मत लिखो ये चीज, सिंपली लिख दो कि पिटीशन हमने कोल्यूजन में नहीं डाला, मतलब टाइम कोर्ट का जाहिर नहीं करा है, हमने कोर्ट के साथ फ्रॉड नहीं करा, हमने फैक्ट्स को नहीं छुपाया है। उसके ऊपर आपको लिखना पड़ेगा कि हम दोनों petitioner one and petitioner two, that the mutual consent has not been obtained undue pressure और फ्रॉड के अंदर में। ये पॉइंट एक्स्ट्रा आपको लिखना पड़ेगा। एक चीज ये हो गया, बाकी आपको सब कुछ लिखना पड़ेगा। एक चीज यहां पे जो आप नहीं लिखोगे वो ये कि ऐसा आपने पहले भी कोई केस फाइल करा हुआ है, वो वाला पॉइंट यहाँ पे आपको ऑल टुगेदर हटाना पड़ेगा, क्योंकि आप खुद सोचो म्यूचुअल कंसेंट से आप अलग हो रहे हो तो आपने पहले भी अलग होने का नोटिस दिया होगा। अगर कोई ऐसा केस है, है तो मुझे लगता है कि वो पास हो जाता है केस, तो आपको कोई जो, कोई जरूरत नहीं, क्योंकि आप एक बार अलग हो गए तो बार बार थोड़ी ना अलग हो गए यार, एक बार अलग हो गए तो हो गए। अगर आपने अलग, आपने पिटिशन फाइल करा था म्यूचुअल कंसेंट से अलग होने के लिए, पर कोर्ट ने आपको बहुत समझाया बुझाया, आप मान गए, आप लोग साथ रहने लगे, दो तीन साल रह भी लिए, फिर अलग होना चाहते हैं, तो आप चाहो तो उस चीज़ को लिख सकते हो कि अर्लियर इन द ईयर 2014 हमने कोर्ट में ऐसे फाइल करा था, अलग होने की चांसेस थी, वो वही सेम चीज़ पैटर्न में कि बिफोर पिटिशन नंबर एडवोकेट का जो भी आप नाम चाहो तो लिख सकते हो, आपकी एज जो भी थी उस टाइम पे, रिजल्ट क्या हुआ, अग्रीड, हम दोनों अग्री करके रहने के लिए तीन साल हम रहे भी, पर उस पॉइंट को स्किप किया जा सकता है इजिली, क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि जब म्यूचुअल कंसेंट से अलग होने की बात हो गई तो अलग हो गए आप, क्योंकि काउंसिल ही समझा देता है आपको। अगर काउंसिल ही समझा दिया और समझ गए तो, तो कोई मुद्दा ही नहीं बनता। अगर काउंसिल नहीं समझाया, समझाया अभी आप नहीं समझे, फिर कोर्ट में गया तो कोर्ट आपको ग्रांट कर देगी म्यूचुअल कंसेंट, तो अलग हो गए तो अलग हो गए, एक बार अलग हो गए तो बार बार थोड़ी ना होगा। ये इसमें चेंजेस है, उसके अलावा सब कुछ सेम है। जहां जहां रिस्पोंडेंट आ रहा था वहां petitioner number one two, petitioner number two आ जाएगा। और एक और चीज, आपको अफिडेविट अपना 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 देना पड़ेगा, पिटिशनर नंबर वन का अपना, पिटिशनर नंबर टू का अपना। क्यों? मैंने बार बार बोला है कि स्टेटमेंट आपका अपना होता है, आप अपने स्टेटमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगे, समझ रहे हैं बात को? तो स्टेटमेंट नंबर वन और स्टेटमेंट नंबर टू आप दोगे, मतलब अफिडेविट वन और अफिडेविट टू अपना अपना सब दोगे, अफिडेविट आपको देखना पड़ेगा, पैटर्न बिल्कुल सेम होगा। दो चीजें चेंज आई म्यूचुअल कंसेंट में, पिटिशनर नंबर वन टू हो गया रिस्पोंडेंट की जगह, हम दोनों का जो म्यूचुअल कंसेंट पैराग्राफ सिक्स वाला म्यूचुअल कंसेंट है, कंडोन वाला पॉइंट हटा देना, हटा देना है यहाँ पर, म्यूचुअल कंसेंट वाला पॉइंट ऐड करना है। कंडोन क्या करोगे यार, म्यूचुअल कंसेंट वाली पॉइंट हो गई, हमने फोर्स में और अनड्यू प्रेशर में नहीं लिखा है, उसके बाद वो पैराग्राफ हटा देना है जहां पे पहले भी आपने कहीं कोर्ट में ऐसा कुछ फाइल कर रखा है। ये था आपका मुद्दा। This was all about matrimonial dispute जो मैंने आपको बताया। मुझे लगता है मैंने आपको सारे कुछ इन्फॉर्मेशन दे दी है। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर नहीं आया तो प्लीज़ मुझे बताइए, अगर आपको लगता है तो ज़रूर इसके ऊपर बातचीत की जाएगी। फिर आपको जो ये क्या नाम है अफिडेविट का कॉन्सेप्ट वेरिफिकेशन वाला जो लास्ट पेज है वो इसमें ऐड होगा, ठीक है। एक बार आप देखिए फॉर्मेट को खुद ही समझिए। अगर अफिडेविट में कहीं इशू आ रहा है तो मुझे बताइए, अगली बार फिर से समझा देंगे। कोई बात ऐसी हुई थी क्योंकि कोई बात आपने छुपाया नहीं, the contents of the same have not been reproduced herein for the sake of brevity, मतलब कुछ समराइज वगैरह करके आपने चीज़ों को छुपाया नहीं, बताया नहीं, मतलब ज़्यादा कुछ छुपाया नहीं ऐसा सच, सारी चीज़ आपने प्रोवाइड कर दी फैक्ट्स में। ये बात हो गई। दो घंटे रिकॉर्डिंग में लग गए मुझे यार, एक बार तो ख़राब हो गया मेरा, again I am recording the same, हो गया फाइनली। ठीक है, खत्म करेंगे। आप एक बार अफिडेविट का फॉर्मेट को देखिए, कोई डाउट हो तो पूछिए और रिव्यू दीजिए, जितना जल्दी रिव्यू देंगे तुरंत बनाऊंगा next video. So thanks for watching, keep loving me, please like and subscribe the channel. अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ करिए, अच्छा लगेगा मुझे भी। Thank you.